हाँ भाई, सभी लोगों को नमस्कार और एक बार फिर से स्वागत आप सभी लोगों का। उम्मीद करता हूं कि बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। उत्तर प्रदेश की पुलिस परीक्षाओं की दौर चल रहा है और उत्तर प्रदेश में अभी हाल ही में कांस्टेबल के एग्जाम आने वाले हैं। कांस्टेबल के एग्जाम डेट अनाउंस हो गई, फॉर्म भरे जा चुके हैं, 50 लाख करीबन बच्चों ने फॉर्म भरा है और एग्जाम भी आपका जहां तक है फाइनल है। लेकिन अब इस बीच एक और बात है यूपीएसआई की। उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर के एग्जाम की अगर मैं बात करूं तो ये वैकेंसी, हालांकि ये चर्चा 2021 से चल रही है। 2021 में ये कहना था कि आठ सौ नौ सौ करीबन के यहां पर पद आएंगे, लेकिन वो बात चलते चलते 2023 तक भी आ गई। उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति भर्ती बोर्ड पर जब आप जाते हो तो वहां भी आपको कुछ सेटिस्फैक्टरी जवाब देखने को नहीं मिलता और बड़ा संशय ये है क्योंकि पहले ये बात थी कि जिस तरीके से यूपी कांस्टेबल की इन्होंने जल्दी करी, यूपी कांस्टेबल जिस स्पीड से करा, रेडियो ऑपरेटर करा, उसी स्पीड से शायद यूपीएसआई भी आएगी और लगभग अनुमान ये था कि 15 जनवरी से पहले आपकी वैकेंसीज अनाउंस हो जाएंगी, फॉर्म आपके आ जाएंगे और लगभग मार्च और अप्रैल के अंदर आपकी परीक्षाएं करवा दी जाएंगी। तो अभी तक तो ये अनुमान था। टेंडर वेंडर की सारी पहले हमने बात कर ली है, तो आज कुछ मेन मेन सवाल है उनके आपको मैं जवाब दे दूं। एक सबसे पहले भर्ती आएगी, कब आएगी, फॉर्म कब भरे जाएंगे और परीक्षा कब होगी और वैकेंसी कितनी है। देखो कब आएगी, फॉर्म कब भरे जाएंगे, परीक्षा कब होगी, इसका जवाब बस एक, इनमें से एक का जवाब अगर अपने को मिल जाएगा तो बाकी सारे आपको जवाब मिल जाएंगे। वैकेंसी कितनी है सबसे पहले उस पर एक बार नजर डाल देते हैं, फिर बाद में वापस आएंगे इन चीजों पर। वैकेंसी की अगर मैं बात करूं तो 2021 में वैकेंसी आई थी, हालांकि इसकी भी चर्चाएं 2019 में ही चलने लगी थी और पचानवे सौ चौंतीस पद यहां पर 2021 में अनाउंस किए गए थे, इतने पदों पर भर्ती आयोजित की गई थी। अब 2021 वही लगभग दो साल हो गया, 2023 भी चला गया। तो यहां पर आप उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति भर्ती बोर्ड पर जाते हो तो वहां पर लिखा हुआ है कितनी भर्ती आएंगी कि बत्तीस सौ उनहत्तर पदों का अधियाचन उन्हें प्राप्त हो चुका है। मतलब डिपार्टमेंट ने यह लिखकर भेजा है कि हमें इतने लोग चाहिए यूपीएसआई के अंदर। भर्ती आते आते शायद इनकी संख्या आपकी 3500 के करीबन हो जाए, 3500 प्लस आपकी ये वैकेंसी हो जाएगी। कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि वैकेंसी बाद में फिर डिपार्टमेंट अधियाचन और ऐड कर देता है और उसमें सारी चीजें बढ़ती चली जाती हैं। तो वैकेंसी आप बेफिक्र रहिए, करीबन तकरीबन 3500 करीबन प्लस वैकेंसी आपकी यहां पर होने वाली है। बत्तीस सौ उनहत्तर आपकी हो गई है। हालांकि शुरुआत में बात चली थी कि भाई 800 कुछ पद आएंगे इसमें, फिर बात यह हुआ अभी पांच सात महीने पहले कि भाई 2000 कुछ पद आएंगे, लेकिन उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति भर्ती बोर्ड ने यह साफ लिख दिया कि अधियाचन जो पद प्राप्त हुआ है बत्तीस सौ उनहत्तर पदों का प्राप्त हुआ है और पिछली जो वैकेंसी वैकेंट रह गई थी उनको ऐड कर देंगे तो लगभग इतनी पिचानवे करीबन तीन हजार दो सौ पिचानवे करीबन वैकेंसी हो जाती है। अब बात है, एक बार पैटर्न को समझ लेते हैं। क्वालिफिकेशन इसमें चाहिए ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन होना जरूरी है, दसवीं बारहवीं इसमें काम नहीं चलता है। एज की अगर मैं बात करूं, उम्र की अगर मैं बात करूं, तो यहां 21 से 28 वर्ष आपको जनरल कैटेगरी में एज आपको दी जाती है, मतलब 21 से 28 तक के बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। क्या एज रिलैक्सेशन होगा? तो एज रिलैक्सेशन का जैसे कि यूपी कांस्टेबल में हालांकि दिया नहीं था, बाद में बच्चों ने मांग रखी तो अब जाके एज रिलैक्सेशन की इंफॉर्मेशन आई। तो ऐसे उम्र सीमा इसके अंदर शुरुआत में तो मुझे लगता है कि नहीं दी जाएगी, उम्र में छूट जो है वो नहीं दी जाएगी। 21 से 28 ही आपकी एज यहां पर होनी है, बाद में बढ़ जाए तो बात अलग है। ये 21 से 28 जनरल कैटेगरी से आने वाले लोग हैं और अन्य स्टेट के जितने भी अभ्यर्थी हैं, चाहे एससी चाहे एसटी हो चाहे ओबीसी हो, कोई राजस्थान का भर रहा है, कोई हरियाणा का बच्चा भर रहा है, तो 21 से 28 ही रहेगी। आप जनरल में ही काउंट होगे जब आप उत्तर प्रदेश में भरोगे अन्य राज्य से, राज्य से। अगर आप ओबीसी हैं, एससी एसटी हैं, तो 21 से 23 साल आपकी यहां पर एज होने वाली है। 5 साल का रिलैक्सेशन जैसा कि स्टेट में चलता है वही रहेगा। तो मिनिमम एज 21 है और 1 जनवरी 2024 जब भी नोटिफिकेशन आएगा, 1 जनवरी 2024 तक आपकी एज कैलकुलेट यहां पर की जाएगी। पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले रिटन एग्जाम होता है। रिटन एग्जाम होता है, 400 नंबर का ये पेपर होता है, ढाई अंकों का एक क्वेश्चन होता है, ढाई नंबर का एक सवाल होता है, 2 घंटे आपको दिए जाते हैं। फिर यहां पर कट ऑफ जारी की जाती है। कट ऑफ जारी करने के बाद डीवीपीएसटी होता है, उसके बाद रनिंग होती है और रनिंग के बाद आपकी यहां पर फाइनल मेरिट लगती है। यहां पर फाइनल मेरिट फाइनल लगता है आपका, एक कट ऑफ यहां पर आ जाती है। और 3200 बच्चों का अगर विज्ञापन जारी करते हैं तो वो लगभग 3200 बच्चे ही लेते हैं, मेडिकल वेडिकल यहां होता रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका एग्जाम पैटर्न होता है। एग्जाम में देखें तो एग्जाम बेस की अगर मैं बात करूं तो ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन, तो जहां तक चांसेस हैं ऑनलाइन है, लेकिन हालांकि कुछ विज्ञापनों में हमने एक अलग से देखा, एक अलग तरीके सिस्टम देखा जिसमें ऑनलाइन और ऑफलाइन का एक कॉम्बिनेशन सरकार द्वारा बताया गया। ऑनलाइन ऑफलाइन पर उस पर देखते हैं कि उस पर क्या रिजल्ट आता है। बाकी हिंदी के 40 सवाल आते हैं, रीजनिंग के 40 आते हैं, मैथ्स के 40, लेकिन रीजनिंग के यहां से 10-15 सवाल रीजनिंग के ही डाल दिए जाते हैं और मैथ्स के 40 सवाल, जीके जीएस के 40 सवाल, जिनमें से आपके 10 सवाल जो हैं पॉलिटी के और पॉलिटी के आ जाते हैं, 10 सवाल राज्य व्यवस्था के आ जाते हैं और 4 सवाल करीबन तकरीबन आपके आ जाते हैं मूल विधि के। पिछले साल के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं, मूल विधि के आ जाते हैं। बाकी आपकी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आ जाते हैं। ढाई नंबर का एक क्वेश्चन होगा तो टोटल आपके 400 नंबर का पेपर होगा, 160 सवाल होंगे।
160 सवालों को करने के लिए आपको जो मिलेंगे 120 मिनट आपको मिलेंगे इसको सॉल्व करने के लिए, यानी कि दो घंटे आपको मिलेंगे और 400 नंबर आप इसमें अटेम्प्ट करते हो। नेगेटिव मार्किंग अभी तक तो है नहीं, नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं थी, अगर आती है तो आपको इंफॉर्मेशन बता दी जाएगी। नेगेटिव मार्किंग अभी तक नहीं थी। अगर कट ऑफ की देखूं, ये फाइनल कट ऑफ नहीं है, ये जनरल वाली जो पहले कट ऑफ आती है वो कट ऑफ है। पिछली बार जनरल की 302 कट ऑफ रही थी, ओबीसी की 227। 302 को अगर ढाई से गुना, ढाई से डिवाइड कर दोगे तो 160 सवालों में से लगभग लगभग आपको 125 सवाल, 130 सवाल के करीबन आप जनरल पे आप कट ऑफ थी। एक ओबीसी दो सौ सत्तासी, ईडब्ल्यूएस दो सौ पिचासी, एससी में 260 और एसटी में 223 कट ऑफ यहां पर रही थी। अब बात कर लेते हैं फिजिकल की। तो पुरुषों की मैं बात करूं, जनरल ओबीसी एससी की अगर बात करें तो हाइट यहां पर मांगी गई है एक सौ अड़सठ, एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति में 160 सेंटीमीटर, महिलाओं की अगर मैं बात करूं तो एक सौ बावन सेंटीमीटर आपकी हाइट मांगी है। और किसके लिए? जनरल ओबीसी और एससी के लिए। एसटी के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर यहां पर हाइट मांगी गई है, बहुत ज्यादा हाइट यहां पर नहीं मांगी गई है। फिर उसके बाद रनिंग होती है, रनिंग चार दशमलव आठ किलोमीटर की रनिंग होती है जो कि 28 मिनट में करनी होती है पुरुषों को। महिलाओं की अगर मैं बात करूं तो चौबीस, टू पॉइंट फोर किलोमीटर सोलह मिनट के अंदर आपको भागना होता है, दो दशमलव चार किलोमीटर सोलह मिनट के अंदर भागना होता है। तो ये पूरा पैटर्न होता है। अब आइए मुख्य सवाल पर आ जाते हैं कि सर आपने मेन बात का जवाब नहीं दिया जिसके कारण हमने ये ज्वाइन करा। वैकेंसी हमारी हो गई, वैकेंसी हमने आपको बता दिया कि 3500 करीबन प्लस वैकेंसी आपकी यहां पर आएंगी। अब फॉर्म कब आएगा? तो फॉर्म जहां तक है जनवरी का अनुमान था, लेकिन अभी जनवरी एंड में यानी कि जनवरी अंतिम सप्ताह के अंदर यहां पर आपका फॉर्म आ जाएंगे या अनाउंसमेंट वैकेंसी, वैकेंसी अनाउंस हो जाएंगी। और जनवरी से मिडिल 15 फरवरी तक, 15-16 फरवरी तक आपके फॉर्म यहां पर भरे जाएंगे। वही 15-16 दिन का समय मिलेगा आपको। और मार्च के एंड में आपका एग्जाम हो जाएगा, मार्च के अंत में। सर आप इतने कॉन्फिडेंस से कैसे कह सकते हो? क्योंकि जिस तरीके से यूपी कांस्टेबल में करा गया उसी तरीके पर अगर इन्हें यूपीएसआई करवानी है, और आपको पता है चुनावी वर्ष है, इतनी सारी वैकेंसियां निकाल रही है उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति भर्ती बोर्ड एकदम से एक्टिव जो हुआ है और मिशन मोड में भर्ती इन्हें करनी है, तो भर्ती तो इन्हें निकालनी ही होगी। यूपी कांस्टेबल की इन्हें निकालनी ही पड़ी, तो वैसे ही यूपीएसआई की भी निकालनी पड़ेगी। तो ये इस तरीके से, तो आप लोग अभी से तैयारी में जुट जाइए, बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपनी तैयारी को। डेली हमारे यहाँ क्लासेस आपकी जो भी चलती हैं उन क्लासेस को ज्वाइन करें, बढ़िया से अपने और एकदम अपने आप को तैयार कर लें, क्योंकि एकदम से फटेगा और फिर आपको 30 दिन 35 दिन का टाइम मिलेगा एग्जाम देने में, तो फिर आपको डर लगता है। फिर आप जैसे यूपी कांस्टेबल में हो रहा है, बहुत सारे नए विद्यार्थी इसमें नहीं जुड़ पा रहे, क्योंकि भैया क्या समझ रहे हो कि क्या समझे क्या नहीं समझे, कितना छोड़े कितना पढ़े। तो समस्या से निपटने के लिए अभी हल्के हल्के, अगर यूपी कांस्टेबल नहीं दे रहे हो, आप उस एज ग्रुप से बाहर हो, अगर यूपी कांस्टेबल दे रहे हो तो अपना यूपी कांस्टेबल में अच्छे से ध्यान गड़ाइए, पहले प्रेफरेंस उसे दीजिए। अगर उस एज ग्रुप से बाहर हो तो आप यूपीएसआई की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। ये सेशन लिया गया था आप लोगों के लिए ही, ताकि आप इसको तैयारी को थोड़ा सा सीरियसली लें और स्टार्ट कर दें। चलिए तो मिलता हूं मैं आपको अगले सेशन में। और भी कोई आपको बात पूछनी हो और कोई बात बतानी हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा। तब तक के लिए ख्याल रखें, ध्यान रखें, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।